Hello student, welcome to online math classes in RAMRAJI INTER COLLEGE, Narayanpur, Pritampur, Hirapur, Ambedkar Nagar. I am Premchand Yadav. Today I am going to discuss two important question of determinant. चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। यहाँ देखिए, ये क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी में नहीं मिलेगा, ठीक है, एनसीईआरटी वाले बुक में नहीं है, ठीक है। चलिए देखते हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आया है एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। यहाँ देखिए है क्या आपका क्वेश्चन कि यदि ओमेगा इकाई का घनमूल हो तो ये डिटर्मिनेंट देखिए हम, अ, हमको दिया गया है। यहाँ देखिए <clears throat> ये दिया है कि one omega power six, omega power eight, फिर omega power six, omega power three, omega power seven, omega power eight, omega power seven, one का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। चलिए इसका मान ज्ञात करते हैं। यहाँ देखिए हमें कंडीशन दिया गया है, यदि ओमेगा, यदि ओमेगा एक इकाई घनमूल हो। ओमेगा इकाई घनमूल का मतलब क्या है कि जो ये दिया है ओमेगा क्यूब बराबर एक, ये हमें दिया गया ओमेगा क्यूब बराबर एक। ये मेन पॉइंट यही होता है कि ओमेगा इकाई का घनमूल है, मीन्स क्या ओमेगा क्यूब इक्वल टू क्या है वन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ओमेगा क्यूब अगर आपका वन है तो omega power four equal to आप क्या लिख सकते हो, ओमेगा इंटू ओमेगा क्यूब। तो omega cube equal to one होगा तो वन इंटू ओमेगा बराबर क्या हो जाएगा, ओमेगा। फिर नेक्स्ट देखिए हमारा ओमेगा पावर सिक्स, तो ओमेगा पावर सिक्स निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ओमेगा पावर थ्री फिर इसका पावर होल स्क्वायर। तो यहाँ देखिए हमारा क्या आ जाएगा, तीन दूना छः, तो ओमेगा पावर सिक्स ही होगा। अब omega cube equal to one है तो वन स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, वन। फिर नेक्स्ट देखिए क्या ओमेगा पावर सेवन, तो omega power seven equal to क्या लिख सकते हो, omega into omega power six, और omega power six equal to कितना आ जाएगा वन, तो वन इंटू ओमेगा यानी ओमेगा, ठीक है। फिर omega power eight equal to omega square into omega power six, तो यहाँ सिक्स की पावर देखिए omega power six equal to क्या आ जाएगा वन, तो वन इंटू ओमेगा स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए हम, हमें जो दिया गया उसमें हम रखते हैं, तो रखेंगे देखिए यहाँ पर वन है तो वन हो गया, ओमेगा पावर सिक्स है तो ओमेगा पावर सिक्स की वैल्यू देखिए क्या आया वन, तो यहाँ वन हो गया।
फिर ओमेगा पावर एट, तो ओमेगा पावर एट की वैल्यू कितना आया, ओमेगा स्क्वायर, तो ओमेगा स्क्वायर हो गया यहाँ। फिर यहाँ omega power six one, omega power three one, omega power seven यहाँ से ओमेगा, फिर omega power eight omega square, omega power seven omega और यहाँ वन, तो ये हमारा आ गया। अब इसको देखिए और हम सॉल्व करते हैं। अब देखिए इसका मान निकाल लेंगे, तो इसका मान निकालने के लिए हम क्या करेंगे, वन, यहाँ देखिए ये हमारा ओमेगा, <clears throat> ये हमारा डिटर्मिनेंट है। अब इसको सॉल्व करने के लिए देखिए हम क्या करते हैं, इसको जीरो बना दें, इसको जीरो बना दें। तो इसको जीरो बनाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, R one change to R one minus R two. अब इस आर वन को चेंज करेंगे तो R one minus R two, तो एक में से एक गए क्या हो जाएगा जीरो, एक में से एक गए जीरो, ओमेगा स्क्वायर माइनस यहाँ देखिए ओमेगा, तो यहाँ हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर माइनस ओमेगा। फिर देखिए यहाँ पर हमारा सेकंड रो वही रहेगा और थर्ड रो भी वही रहेगा, ठीक है। अब इसको हम एक्सपेंड करते हैं with respect to R one, तो इसको एक्सपेंड करते हैं तो यहाँ देखिए जीरो है तो ये हमारा जीरो हो जाएगा, ठीक है। जीरो है तो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से जीरो हो जाएगा, ठीक है। फिर देखिए अब यहाँ से देखिए जीरो करेंगे तो वन माइनस ओमेगा स्क्वायर, फिर भी ये टोटल जीरो ही आएगा, फिर माइनस, अब देखिए इसके रेस्पेक्ट में करेंगे, इस जीरो के रेस्पेक्ट में, तो यहाँ देखिए one into one one minus omega square into omega, तो बराबर क्या आ जाएगा, माइनस ओमेगा क्यूब। फिर देखिए नेक्स्ट थर्ड इससे करेंगे तो यहाँ से देखिए हमारा क्या आ जाएगा इससे, तो ओमेगा इंटू वन यानी ओमेगा, यहाँ देखिए हमारा ओमेगा स्क्वायर माइनस ओमेगा ये है, फिर ए गुणा करेंगे तो omega minus omega square into one, तो यहाँ आ जाएगा ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए इसकी वैल्यू टोटल क्या हो जाएगा जीरो, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगा जीरो, और यहाँ देखिए हमारा ये वाला वैल्यू। अब इसको हम और सिंप्लीफाई करते हैं, तो यहाँ देखिए सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, <clears throat> ये तो टोटल जीरो हो गया, यहाँ से ओमेगा स्क्वायर इंटू ओमेगा करेंगे तो ओमेगा क्यूब, फिर omega square into omega square करेंगे तो माइनस ओमेगा पावर फोर, फिर omega into omega omega square, फिर ओमेगा माइनस यहाँ माइनस यहाँ माइनस क्या हो जाएगा प्लस ओमेगा क्या क्यूब आ जाएगा। अब देखिए इसको और सॉल्व करते हैं तो यहाँ से देखिए <clears throat> ओमेगा क्यूब बराबर कितना वन है, जो कि ऊपर आपका दिया गया था, ये भी दिया गया था, तो ये दोनों की वैल्यू क्या आ जाएगा प्लस टू। और यहाँ देखिए ओमेगा माइनस ओमेगा स्क्वायर पहले हमने लिख लिया, फिर माइनस ओमेगा पावर फोर ये लिख लिया। अब देखिए यहाँ से यहाँ से देखिए और क्या करेंगे, हम माइनस कॉमन ले ले रहे हैं इसमें से, तो माइनस कॉमन लेंगे, देखिए क्या हमारे पास होगा, माइ <clears throat> यहाँ से, यहाँ से हमारा वैल्यू हो जाएगा, हम्म, माइनस कॉमन लेंगे तो यहाँ plus omega square plus omega minus two हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपका, यहाँ से देखिए वैल्यू ओमेगा पावर फोर की वैल्यू कितना है, ओमेगा है, तो हम उसमें रख देंगे। तो यहाँ देखिए रखेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, ओमेगा, ओमेगा इस माइनस ओमेगा स्क्वायर और क्या होगा प्लस ओमेगा माइनस टू। अब देखिए यहाँ से हमारा वैल्यू क्या होता है, एक चीज़ और आपको ध्यान देना होगा, one plus omega plus omega square ए बराबर जीरो होता है, ये आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। इतना वैल्यू क्या होता है, जीरो। तो यहाँ से देखिए हम ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर बराबर ये वन इधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस वन, तो ये हम वैल्यू लिख सकते हैं। तो यहाँ से देखिए हम लिखेंगे क्या, <clears throat> यहाँ से हमारा वैल्यू हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर प्लस ओमेगा बराबर क्या हो जाएगा, माइनस वन, और यहाँ माइनस टू है ही और बाहर माइनस है, तो यहाँ देखिए minus one minus two minus three और बाहर माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा हमारा प्लस। तो यहाँ से आंसर क्या आएगा आपका, प्लस थ्री, ठीक है, क्या आएगा आपका, प्लस थ्री आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन सेकंड। इसमें क्वेश्चन सेकंड क्या है कि सिद्ध कीजिए ये डिटर्मिनेंट बराबर जीरो, जहां डब्लू सॉरी ओमेगा इकाई का अधिकल्पित घनमूल है, वही सेम, ठीक है। अब देखिए इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, हम देखिए चेंज कर रहे हैं R one change to R one plus R two plus R three, R one change to R one plus R two plus R three. अब इसको जब चेंज करेंगे देखिए हमारा क्या आ जाएगा यहाँ से, हम्म, देखिए अब इसको चेंज करेंगे तो ये तीनों जोड़ेंगे तो यहाँ one plus omega plus omega square, इसको भी जोड़ेंगे तो one plus omega plus omega square, इसको भी जोड़ेंगे तो one plus omega plus omega square, और हमारा सेकंड रो वही रहेगा और थर्ड रो हमारा वही का वही रहेगा। अब आप देख पा रहे हो कि one plus omega plus omega square R one में टोटल कॉमन है। तो यहाँ से देखिए taking common one plus omega plus omega square from R one, अब इससे कॉमन लेंगे तो यहाँ से देखिए क्या आ जाएगा आपका, यहाँ से आएगा <clears throat> one plus omega square, one plus omega plus omega square common हो गया, और हमारे पास यहाँ बचा वन वन वन, और सेकंड रो वही रहेगा, थर्ड रो वही रहेगा। अब देखिए हम क्या करें, <clears throat> इसका मान निकालने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इसका मान यहीं से आप डायरेक्ट लिख सकते हो, one plus omega plus one plus omega plus omega square बराबर क्या होता है, जीरो। तो जीरो इंटू इतना करेंगे, जीरो इंटू इतना करेंगे, चाहे जो मान आए तो जीरो ही होगा। फिर भी देखिए एक स्टेप हम और लिख दे रहे हैं, यहाँ से देखिए हम इसको जीरो बना सकते हैं, यहाँ देखिए हम इसको जीरो बना सकते हैं, इसको भी जीरो बना सकते हैं। तो इसको जीरो बनाने के लिए हम क्या करेंगे, C one change to C one minus C two और C two change to C two minus C three. अब देखिए यहाँ से क्या आएगा, one plus omega plus omega square, ये देखिए हमारा जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और देखिए क्या होगा, omega minus omega square, omega square minus one, यहाँ omega square minus one, one minus omega, और यहाँ पर हमारा थर्ड कॉलम वही रहेगा। अब देखिए इसको हम एक्सपेंड विथ आर वन कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से देखिए हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ से आएगा इसकी वैल्यू टोटल क्या है, जीरो, तो यहाँ से हम वैल्यू लेंगे क्या, जीरो। तो यहाँ से देखिए जीरो और इंटू जीरो, इसकी वैल्यू जीरो हो गया, और इंटू यहाँ जीरो, तो बराबर हमारा क्या आ जाएगा, जीरो। तो यही हमारा क्या है, राइट हैंड साइड है, यही हमारा राइट हैंड साइड है, यानी हेंस प्रूफ, ठीक है, हेंस प्रूफ। इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। आप यहीं से डायरेक्ट लिख सकते थे, चूँकि one plus omega plus omega square बराबर क्या होता है, ये जीरो होता है, तो यहीं से आप लिख सकते थे जीरो गुणे ए डिटर्मिनेंट आप लिखते तो बराबर डायरेक्ट लिख सकते थे क्या, जीरो, ठीक है। Thank you, इस वीडियो में इतना ही, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम और डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you.